नमस्कार दोस्तों, फोटो वाले में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Aperture के बारे में। दोस्तों, हम सबने Aperture के बारे में तो बहुत कुछ सुना होगा, एफ स्टॉप सुने रहेंगे, 1.8 का Aperture है Lens में, ये सब क्या होता है तो आज हम इस बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे कि Aperture होता क्या है, वो होता कहाँ है हमारे Camera में और वो काम क्या करता है। और हाँ, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि एंड में मैं एक ऐसी टिप दूंगा कि जिससे आपकी इमेज क्वालिटी बहुत ही अच्छी हो जाएगी। दोस्तों, तो ये जो लेंसेज होती है हमारी, इसके अंदर Aperture होता है। जो ओपनिंग रहता है लेंसेज का, जो Camera अटैच होता है वही के साइड पे हमारा Aperture होता है। और हर एक Lens पे लिखा भी रहता है कि उसका Aperture क्या है और कितना है। जैसे कि ये मेरा 85 mm का Lens है तो इस पर लिखा है 85 mm one is to one point four, यानी कि मेरा ये Lens 1.4 Aperture का है, इसकी मैक्सिमम ओपनिंग 1.4 है। तो अलग अलग Lens का अलग अलग जो आप क्वालिटी का Lens लेते हो उसमें अलग अलग 4.5, 5.6 लिखा रहता है, कहीं कहीं इसमें 2.8 रहता है, जैसे कि 100 mm का f2.8 Lens आता है मैक्रो। तो सबसे पहले बात करते हैं Aperture होता क्या है। तो दोस्तों, जैसे घर हमारे घर में विंडो रहती है, एक खिड़की रहती है, वैसे ही हमारे कैमरे के Lens में एक विंडो होती है जो कि उसके एंड साइड में होती है, एंड एलिमेंट से थोड़ा आगे हमारे Lens में होती है, जिसे हम लोग कहते हैं Aperture. तो जैसे कि हम कहते हैं कि हमारी भाई घर की विंडो पूरी खोली या फिर पूरी बंद है या फिर आधी खोली, ये हम एक यूनिट से बताते हैं। तो Lens में जो Aperture रहता है, Lens की जो खिड़की रहती है, इसका यूनिट रहता है एफ स्टॉप, यानी कि एफ से उसको बताया जाता है। और वो Lens टू Lens चेंज होते रहता है कि उसका मैक्सिमम विंडो कितना खुलेगा, कितने नंबर तक खुलेगा। जैसे कि ये 1.4 का Lens है तो ये 1.4 तक खुलेगा, यानी कि अभी Lens का जो Lens के अंदर की जो विंडो है वो पूरी उतनी ओपन हुए रहेगी और जैसे जैसे वो नंबर बढ़ते जाएगा वो विंडो उतनी छोटी छोटी होती जाएगी, यानी कि एफ फोर पॉइंट फाइव पे और थोड़ी छोटी विंडो होगी या फिर 5.6 पे और थोड़ी छोटी विंडो हो जाएगी, एफ ट्वेंटी टू पे पूरी छोटी एक छेद ही दिखेगा, एकदम थोड़ी सी विंडो हमारी ओपन रहेगी, यानी कि हमारा Aperture एकदम छोटा होता जाएगा। तो दोस्तों, आप बोलोगे कि ये विंडो का काम क्या होता है, यानी कि Aperture का हमारे photography में काम क्या होता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट काम ये हमारा Aperture करता है कि आपको आपकी फ़ोटो में कितना एरिया फोकस में चाहिए, यानी कि कितना एरिया आपको शार्प चाहिए। तो जहाँ पे हम फोकस करते हैं उसका थोड़ा आगे का एरिया और पीछे का एरिया, वहाँ उतना एरिया वो फोकस में लेता है। तो ये जो हमारा Aperture का नंबर रहता है ये डिसाइड करता है कि वो कितना लेना है। अगर नंबर छोटा रहेगा 2.8, 1.8 तो वो थोड़ा सा ही एरिया लेगा। अगर हम नंबर बड़ा है F eleven, F eight, F twenty two, तो वो उतना ज़्यादा आगे जहाँ पे हम फोकस कर रहे हैं उसके आगे और पीछे का एरिया फोकस में लेगा। इजी भाषा में कहा जाए तो आप ये एग्जाम्पल देख लीजिए। तो अभी ये जो फर्स्ट एग्जाम्पल है इसमें मैंने पहले वाले ग्लास पे फोकस किया है और ये मैंने एफ टू पॉइंट एट पे शूट किया है।
हालांकि मेरी Lens 1.4 तक जा सकती थी, लेकिन मैंने f2.8 पे शूट किया है इसको, ताकि थोड़ा सा आगे और पीछे का एरिया शार्प रहे। तो अगर आप ठीक से देखोगे तो मैंने ग्लास के एच पे फोकस किया है, लेकिन f2.8 है, उसके वजह से मेरा पीछे का ग्लास का साइड भी आउट ऑफ फोकस गया और थोड़ा आगे का भी आउट ऑफ फोकस गया है। और इसके साथ ये जो कैरी रखी है मैंने आम पन्ने की, ये भी पूरी तरह से आउट ऑफ फोकस है। अभी सेम इमेज मैंने F4 पे शूट की, तो आप देखिए वहीं पे फोकस किया है मैंने, लेकिन मेरा जो ग्लास है, ग्लास की जो रिंग है पूरी फोकस में है यहाँ पे, और कैरी भी कंपेयर टू f2.8 थोड़ी ज़्यादा फोकस में है, थोड़ी और शार्प दिखने लगी है। वही सेम इमेज मैंने f8 पे किया तो मेरा ग्लास पूरा नीचे तक फोकस में आ गया है। वो मेरा मेन थोड़ा सा जूट का मटेरियल है, वो टेक्सचर दिख रहा है। बाजू का जो ग्लास है वो भी थोड़ा बहुत फोकस में आना चालू हो गया, और और जो कैरी और जो बर्तन रखा है मैंने वो और ज़्यादा फोकस में आने लगा है। और सेम इमेज मैंने जब F14 पे शूट की है तो हमारा पूरा फ्रेम फोकस में है, पीछे की कैरी, वो बर्तन, जो मेरा मेन फोकसिंग पॉइंट है, जो ग्लास, वो जो आगे रखे है मैंने कैरी, वो सारा का सारा फोकस में है। तो इस प्रकार से Aperture हमारे इमेज के शार्पनेस पे असर डालता है कि आपको कितना एरिया शार्प चाहिए, कितना फोकस में चाहिए, उसे हम Aperture से डिसाइड करते हैं। तो ये बेसिक फंडा है Aperture का कि वो क्या और कैसे काम करता है। इसलिए ये मैनुअल फोटो शूट करते टाइम के जो तीन मेन पिलर है, सबसे पहले आता है Aperture, शटर स्पीड और आईएसओ। तो ये तीन मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। Aperture उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो हमारे Lens में रहता है, जो हमारी Lens की क्वालिटी डिसाइड करता है, यानी कि मैं कहा जाऊँ तो हमारे इमेज की क्वालिटी डिसाइड करता है ये Lens हमारा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। बहुत ही ईजी टू यूज़ है। जस्ट अंडरस्टैंड कि आपको कितना एरिया फोकस में चाहिए, उस हिसाब से आपको अपना मिनिमम Aperture रखना ही है। अगर आपको कम एरिया फोकस में चाहिए तो आप कम रख सकते हैं Aperture, 1.8 2.8 पे शूट करना। अगर आपको ज़्यादा एरिया कवर करना है, यानी कि अगर आप कोई बड़ा ग्रुप शूट कर रहे हो, 3-4 लाइंस का ग्रुप है लोगों का या फिर स्टूडेंट्स का, तो अगर आपको फोकस करना है तो हर एक स्टूडेंट फ्रंट से लेके बैक तक आपको फोकस में चाहिए, तो उस वक्त आप F8 या उससे आगे कर सकते हो। लेकिन अगर आप फूड शूट कर रहे हो फिर मैक्रो शूट कर रहे हो तो उसके लिए हम आपको थोड़ा सा एरिया मानो फोकस में ही चाहिए, तो उस टाइम आप वाइड Aperture यूज़ कर सकते हो। ये डिपेंड रहता है सिचुएशन टू सिचुएशन और आपको क्या रिजल्ट चाहिए उसके ऊपर डिपेंड रहता है कि आप क्या Aperture रखें। तो दोस्तों ये जो हमारा Lens है, इसकी हर एक की एक ब्यूटी रहती है, एक उसका स्वीट पॉइंट रहता है ये Aperture का, कि जहाँ पे आपको सबसे मैक्सिमम आउटपुट मिलता है। उसमें से मेरा Lens है f1.4 का, तो आप f1.6 उसका नेक्स्ट स्टॉप हो गया और then 1.8।
तो मैं 1.8 पे जाकर अगर शूट करूँगा तो मुझे बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे इसमें। ये उसका स्वीट पॉइंट हो जाएगा। तो हर एक Lens का स्वीट पॉइंट होता है, जितना उसका मैक्सिमम ओपनिंग रहेगा Aperture का, तो उससे दो स्टॉप्स आगे ये Lens का स्वीट पॉइंट होता है। और ये है हमारी आज की टिप। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। मैं मेरे Instagram पे ऐसे टिप्स और बिहाइंड द सीन शूट के डालते रहता हूँ, तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं इधर यहाँ पर आपका मेरा Instagram हैंडल दे दे रहा हूँ और ऐसे ही चैनल पे बने रहे कि मैं अलग अलग आगे वीडियोस डालने वाला हूँ। अगला मेरा शटर स्पीड के ऊपर वीडियो रहने वाला है कि शटर स्पीड कैसे काम करता है और उसको कैसे यूज़ करना है। और मैंने एक आईएसओ का वीडियो भी बना के रखा है पहले से ही, तो अगर आप चाहिए तो वो देख सकते हैं। मैं उसको कार्ड्स में डाल देता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद रहे, रहेगा। Thank you so much.